Sample paper के रिलीज होते के साथ में Board Exam 2023 को लेकर के जो भी कंफ्यूजन था ना, छोटा से छोटा कंफ्यूजन भी, वो बिल्कुल खत्म हो चुका है। अच्छा, एक सवाल मैं तुम लोगों से पूछ रहा हूं, Class 10 के हो या 12 के हो, क्या तुमने Sample Paper जो सीबीएसई ने निकाला ना, ये देख रहे हो Sample Paper और मार्किंग स्कीम जो निकाला है, इसको तुमने अपने Sample Paper को सही से स्टडी किया है? मैं बताऊं तुमको, सीबीएसई ने जो कुछ कहा था ना, <coughs> एग्जैक्टली सीबीएसई ने वही चीज किया है। मतलब पूरा पैटर्न जो है वो बदल करके रख दिया है। मैं एक ग्लिम्स दे रहा हूं, एक झलक दिखा रहा हूं तुमको। Class 10 में टोटल नंबर ऑफ क्वेश्चंस है 39, मैथ्स में है 38, सोशल साइंस में है 37, और यही हाल है बाद बाकी पेपर्स का भी। यानी कि नंबर ऑफ क्वेश्चंस जो है वो बहुत ही ज्यादा इंक्रीज कर दिया गया है, और जो डिफिकल्टी लेवल है वो भी अभी तक जितने भी सारे क्वेश्चन पेपर्स को मैंने देखा है, Class 10 का, 12 का, कई पेपर का मैं एनालिसिस कर चुका हूं तुम लोगों के लिए अपने चैनल पर, ये देख सकते हो। मैं लगातार तुम लोगों के लिए एनालिसिस कर रहा हूं, साइंस का, इंग्लिश का, मैथ्स का। मतलब डिफिकल्टी लेवल जो है वो मॉडरेट से हाई है, टफर क्वेश्चंस आने के बहुत बड़े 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 चांसेस हैं। तो गाइज अभी इस वक्त ये पर्टिकुलर वीडियो बहुत गौर से सुनना, क्योंकि काफी नई चीजों पे, काफी बड़ी बातों पे तुम लोगों को ध्यान देने की बहुत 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 ज्यादा जरूरत है। ठीक है, ये देख रहे हो मेरे पास प्रिंट भी है, हालांकि मेरे पास सारे सैंपल क्वेश्चन पेपर सामने है। ये साइंस का है, देखो ये सोशल साइंस का है, सारा चीज को हम लोग मॉनिटर कर रहे हैं, पूरी पूरी चीजों को। और अभी का देखो सिनारियो क्या है, अब मैं तुमको पहले तो बता दूं भाई, कॉम्पिटेंसी बेस्ड, अब मेरे पूरे बात को ना, इस वीडियो को पूरा अंत तक देखना, एंड तक देखना, भूल के भी स्किप करने की गलती नहीं करना, ठीक है, क्योंकि अभी जो मैं बातें बताऊंगा ना यूट्यूब पे शायद ही कोई तुमको बता रहा होगा। देखो भैया, Exam Pattern सीबीएसई ने कहा था काफी बदलेगा, कॉम्पिटेंसी बेस्ड क्वेश्चंस की संख्या बढ़ेगी, जिन स्टूडेंट्स का कॉन्सेप्ट पे पकड़ होगा, अपने सब्जेक्ट पे पकड़ होगा, ना कि रटू तोता, वो क्रैमिंग वाला मामला अब गया, पुराना जमाना था वो खत्म हो चुका। अगर कॉन्सेप्ट पे पकड़ है तो तुम competency based questions, case based questions, source based integration questions या असर्शन रीजनिंग वाले क्वेश्चंस तुम यूं कर लोगे, यूं यूं यूं। लेकिन अगर वो चीज नहीं है तो तुम भारी मुसीबत में फंस सकते हो। काफी बड़ा बदलाव आया है। देखो भाई, सीबीएसई ने डिफिकल्टी लेवल को बढ़ाया, नंबर ऑफ क्वेश्चंस को इंक्रीज कर दिया है, और जैसा मैंने बताया डिफिकल्टी लेवल जो है वो हार्ड हो गया है। ठीक है, हार्ड तो है कई पेपर में, मैंने सोशल साइंस को नोटिस किया, थोड़ा सा मुझे कई सारे क्वेश्चन ऐसे लगे जो बहुत ही टफर रहे रहेंगे। और अब एक बड़ा सवाल आ गया है कि भाई एनसीईआरटी जो तुम्हारा जो बुक है ना, जो अभी तक का बेस हुआ करता था, बहुत सारे स्टूडेंट्स पूछ रहे हैं, इवन एकेडमियंस एक्सपर्ट्स भी आपस में डिस्कशन कर रहे हैं कि एनसीईआरटी का रोल कितना हद तक रहेगा, क्योंकि अब तो अब तो कॉन्सेप्चुअल बेस्ड क्वेश्चंस आ गए ना। कौन कौन जो कॉम्पिटेंसी बेस्ड क्वेश्चन होता है वो क्या होता है, मतलब वो चीज को अगर कॉम्पिटेंसी बेस्ड क्वेश्चन, जिसका वीडियो मैं तुमको दे चुका हूं, चैनल में जाके देख लेना, मतलब अगर कॉम्पिटेंसी बेस्ड क्वेश्चन क्या हुआ, अगर तुमको जो चीज तुम पढ़ रहे हो उसको रियल लाइफ में एग्जाम तुम उसे इंप्लीमेंट करना जानते हो, तब तो तुम हर क्वेश्चन का आंसर देने सकोगे, नहीं तो यहां पे मुसीबत है। और ऐसे समय पे भैया बहुत ज्यादा अलर्ट होने की जरूरत है। मैंने अभी तुमको दो तीन बातें बताई। अब बहुत सारे बच्चे मुझे लगातार कह रहे थे कि सर कुछ बता दीजिए किस तरह से इन क्वेश्चंस को हम डील करेंगे, आगे करेंगे, ठीक है। तो देखो भाई, सबसे पहले तो मैं अभी एक बात बोल रहा हूं, एनसीईआरटी कितना इंपॉर्टेंट होगा नहीं होगा उस पर हम बात करेंगे, ठीक है। लेकिन यहां पे मैं तुमको एक चीज कर रहा हूं, अब क्योंकि sample paper रिलीज हो चुका है तो अब हम रिस्क नहीं ले सकते, बिल्कुल भी रिस्क नहीं ले सकते। और मैं तो बिल्कुल मूड पे नहीं हूं, ये देख रहे हो, तुम जानते हो मैं पूरा स्टॉक मंगवाता हूं, सारे मतलब इंपॉर्टेंट जितने भी बुक्स है ना मैं सबका मंगवाता हूं। तो ये तुम देख रहे हो जो ओसवाल गुरुकुल का जो उन्होंने एक एजम्पशन लगाया था ना, मतलब अब देखने के बाद में, sample paper देखने के बाद में एजम्पशन लगता है कि कितना सही लगाया था। ये देखो इनका है ओसवाल गुरुकुल का most likely CBSE question bank chapter wise and category wise. ये देखो ये साइंस का है जो कि मेरे पास में, ये देखो यहां पे पड़ा हुआ है, ये देख रहे हो साइंस का है Class 10 साइंस, और ये है Class 10 सोशल साइंस, और ये है Class 10 स्टैंडर्ड मैथ्स, इधर बेसिक पड़ा हुआ है, इधर इंग्लिश पड़ा हुआ है, मतलब सारे बुक्स मैं मंगवा चुका हूं। अब देखो इन्होंने इस चीज को बहुत अच्छे ढंग से किया कि पहला तो ये बुक इन्होंने डिजाइनिंग किया था एज पर लेटेस्ट सिलेबस जो 21 अप्रैल को रिलीज हुआ था, और यहां देखो स्पेशल स्पेशल फोकस जो है इन लोगों ने यहां पे दिया था किस चीज पे, न्यू पैटर्न क्वेश्चन पे, और वही चीज देखने को मिला, कॉम्पिटेंसी बेस्ड क्वेश्चन जो था ना वही चीज देखने को मिला। सारे कंप्लीट एक्सप्लेनेशन इस बुक के अंदर में देखो तुम्हारे लिए दिए हुए हैं यहाँ पे, ठीक है। इस बुक के अंदर में केस बेस्ड क्वेश्चंस इंक्लूड किया गया, जो कि केस बेस्ड क्वेश्चन आपके sample paper में भी है। देन असर्शन रीजनिंग हो गया, हर चैप्टर का जो समरी हो गया, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन जो हो गए, मतलब एक बुक के अंदर में जो इन्होंने किया था वो शानदार लगा। तो एक एनसीईआरटी का जो तोड़ है वो मुझे इस बुक में क्लियरली विजिबल दिख रहा है। तो बच्चों पहले तो मैं तुमको ये सजेस्ट करूंगा इस बुक को ले लेना, क्योंकि भाई मैं तो लगातार क्लासेस ले रहा हूं, तुमको पता है फ्री ऑफ कॉस्ट हम अपने दोनों चैनल्स पे सारे क्लासेस जो हैं वो ले रहे हैं। यू कैन सी मैं यहां पे सारे नोट्स डाल रहा हूं, हर सब्जेक्ट का, हर क्लास का, दोनों ही चैनल पे हम लगातार तुम्हारे लिए डाल रहे हैं। सो तुमको अब देरी बिल्कुल भी नहीं करना है, तो इसे अपने नियर बाई स्टोर से ले लेना, ठीक है। इससे बढ़िया बुक तुमको नहीं मिल सकता है। Class 10 साइंस है, मैथ्स है, इंग्लिश है, सोशल साइंस है, मिस बेसिक मैथ्स है, स्टैंडर्ड मैथ्स है, ठीक है। और वैसे मैं तुमको एक लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, वहां से भी तुम इसे ले सकते हो वेरी इजीली, ठीक है, बहुत ही इजीली तुम इसे यहां से ले सकते हो। अब यहां पे थोड़ा सा हम आते हैं कहां पे, नेक्स्ट स्लाइड पर आओ। देखो ये टाइपोलॉजीज ऑफ क्वेश्चन बताया था मैंने, याद आ रहा है, देख रहे हो, कॉम्पिटेंसी बेस्ड क्वेश्चंस होंगे जिसके अंदर में मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस। किसी भी पेपर को तुम उठा के देखते हो ना, शुरू का जो सेक्शन ए है 20 20 22 22 जो है वो तुमको ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन दे दिया गया। अब ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन देने से क्या मामला निकल कर के आ रहा है, देखो भैया सीधा बात बताऊं, ऑब्जेक्टिव देखने से इजी लगता है एक ग्लांस में, एक नजर में, ठीक है, साफ लगता है, एक क्वेश्चन पढ़ो, चार ऑप्शन है, एक को टिक करो, तुम्हारा आंसर हो गया, एक नंबर सही हो गया। लेकिन ये भूल रहे हो कि उसके लिए तुमको पूरा कंसेप्चुअल नॉलेज जो है वो पूरा होना चाहिए। और यही चीज इन्होंने कर दिया कि भाई केस बेस्ड क्वेश्चन जो कहा था 3 से 4 क्वेश्चन आएंगे, तो तुम देख सकते हो हर पेपर में यही हाल है। मैं तुमको दिखा रहा हूं, यहां देखो साइंस में सेक्शन ई में तुमको 3 क्वेश्चंस दिए गए हैं, source based, case based question, ठीक है। इंग्लिश की बात करूं यहां भी मौजूद है। सोशल साइंस की बात करूं तो यहां पे भी तुमको सेक्शन ई में 34 से 36 तीन क्वेश्चन केस बेस्ड क्वेश्चंस यहां पे देखो मौजूद हैं। देख रहे हो मेरे पास में सबका प्रिंट है और हम लोग क्लोजली मॉनिटर कर रहे हैं। अब जरा इसे देखो, ये देखो केस बेस्ड जो क्वेश्चन कहा गया था कि भाई इसमें सब क्वेश्चंस होगा, ये मैंने तुमको बताया था, याद रखो, याद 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 थोड़ा सा करने की कोशिश करो, ये मैंने बताया था ना केस बेस्ड, असर्शन रीजन और कॉम्पिटेंसी वाले क्वेश्चंस जो आएंगे, देखो ये सब का सब चीज इंक्लूड है और ये सब का सब चीज इंक्लूड जो मैंने बुक बताया था उसके अंदर में भी है। अब यहां पर मामला क्या है, तुम इसका तोड़ कैसे निकाल रहे हो, मुद्दा क्या है। जैसा मैंने कहा एनसीईआरटी बुक भैया पढ़ना तो पड़ेगा। बहुत सारे लोग बोल रहे हैं कि नहीं यार अब एनसीईआरटी का वैल्यू जो है, जो पूरा एक बड़ा लेवल था ना, वो अब डगमगा गया। ऐसा बिल्कुल गलती नहीं करना। एनसीईआरटी कल भी बेस था, आज भी बेस है और कल भी रहेगा, तो तुम ये गलती नहीं करना, एनसीईआरटी को बेस बना के चलना है। हाँ, हमें कॉन्सेप्चुअल नॉलेज लेना है ताकि हम जो जो कॉन्सेप्ट्स हम पढ़ रहे हैं उसको रियल लाइफ में कैसे इंप्लीमेंट करेंगे, यानी कि कॉम्पिटेंसी बेस्ड क्वेश्चंस को या केस बेस्ड क्वेश्चंस को हम कैसे सॉल्व करेंगे, वो तुमको समझ में आने में बहुत ज्यादा सुविधा होगा। और वैसे गाइस देखो, मैंने तुमको तो यहां दिया हुआ है ना, let me show you competency based questions. देखो मैं तुमको दिखा दे रहा हूं, रुक जाओ, ठीक है, एक सेकंड रुक जाओ। यहां मैंने तुम्हारे लिए ये देखो कॉम्पिटेंसी बेस्ड क्वेश्चंस क्या हैं, इस वीडियो को देख लेना, 7-8 दिन पहले मैंने दिया था, ठीक है। और ना सिर्फ इतना, मैं लगातार तुमको केस स्टडी बेस्ड क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करवा रहा हूं। ये देखो class 10 life processes case based questions, तुम वीडियोस को देखते जाओ। अब यहां पे देखो भैया, बड़ा मामला है, बहुत सारे बच्चे कह रहे हैं सर टफ लग रहा है, पेपर बहुत टफ लग रहा है, क्या मतलब ऐसे ही टाइप के क्वेश्चंस आएंगे? हाँ बच्चों देखो भैया, Sample Paper दिखाने का मकसद क्या होता है? Sample Paper दिखाने का मकसद ये होता है, या सीबीएसई जो रिलीज करती है अपने हर सेशन में, उसका मकसद ये होता है कि तुम्हें पता चल जाए पेपर का लेवल कैसा आएगा, किस तरह के क्वेश्चंस आएंगे, और तुम उसी अकॉर्डिंगली तैयारी करो। तो अभी सीबीएसई ने जो रिलीज किया sample paper, definitely question paper वैसा ही रहेगा। कॉम्पिटेंसी बेस्ड क्वेश्चंस तुमको दिख रहे हैं, ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस तुमको दिख रहे हैं, हर पेपर में 38 से उनचालीस, thirty eight to thirty nine question जो हैं वो तुमको दिख रहे हैं, टोटल नंबर ऑफ क्वेश्चंस आ रहे हैं। समय वही है 3 घंटा, लेकिन तुमको अटेम्प्ट ज्यादा करना पड़ेगा और अपना ब्रेन यूज अब ज्यादा करना पड़ेगा। और अगर पासिंग मार्क्स का सोच करके चलोगे ना, तो ये बहुत सारे बच्चे सोचते हैं सर पासिंग मार्क्स कितना होगा, अभी भी मुझे पूछते हैं, कमेंट के अंदर में मुझे मिल जाता है सर 33 मार्क्स तो है ना, 33 मार्क्स है डियर, लेकिन 33 मार्क्स को सोच के चलोगे ना तो फेल होना निश्चित है, ठीक है। एकदम उस चीज को लेके नहीं चलना है भैया। सीबीएसई ने वार्न किया था, या यूं कह लो डराया था पहले कि भाई हम कॉम्पिटेंसी बेस्ड क्वेश्चन देंगे, भरमार होगी, ठीक है, और वही चीज यहां कर दिया। तो अभी सॉल्यूशन क्या है, अब अगर तुम जानना चाहते हो कि सर सॉल्यूशन हमारे लिए क्या होगा, तो देखो भैया मैं तुमको सीधी सी बात बता दूं, सॉल्यूशन क्या होगा। चलो मैं बता देता हूं तुमको सॉल्यूशन क्या होगा यहां पर, ठीक है। ये देखो सॉल्यूशन जो है वो सिंपल सा है। क्या सिंपल सा है? ब्लूप्रिंट जितना तुमको मिला है ना, मैंने दिया भी है, हाँ, तुम उस चीज को मार्क करो। दूसरा बात, जो डिलीटेड पोर्शंस हैं उसको मार्क करो, ठीक है, डिलीटेड पोर्शंस उसके ऊपर में नजर डालो, ठीक है। देन यहां पर एक और चीज तुमको बड़ा ये इंपॉर्टेंट चीज पे ध्यान देना है कि वो चैप्टर्स जो हाई वेटेज हैं, हाई वेटेज चैप्टर्स, ठीक है, हाई वेटेज चैप्टर्स, उनको मार्क करके उनकी तैयारियां शुरू कर दो। मतलब जहां से क्वेश्चन ज्यादा आ रहा है, blueprint, high weightage chapters, deleted portions, ये कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं जिनको तुमको फोकस रखना है। And yes, the most important thing भैया, किसी भी हालत में ना एनसीईआरटी को छोड़ने की गलती नहीं करना, चाहे कोई कितना भी बकवास करे, ठीक है, ये एकदम गलती नहीं करना, ठीक है। और बात बाकी जैसा मैंने तुमको कहा है, अगर क्वेश्चन बैंक की बात करूं तो ओसवाल गुरुकुल से बेस्ट क्वेश्चन बैंक हो ही नहीं सकता। Most likely CBSE question bank chapter wise मिल रहा है तुमको, कैटेगरी वाइज मिल रहा है, ठीक है। इसके अंदर में सारे टाइप के टाइपोलॉजीज ऑफ क्वेश्चन है, case based, source based, integration based. मैंने इसको खुद से चेक किया हुआ यार, और मैं क्या बोलूं, ठीक है। So purchase this from your nearby stores, या जो लिंक मैं दे रहा हूं वहां से इसे ले लेना, ठीक है। बाद बाकी मैं तुम लोगों की तैयारी पूरी करवाऊंगा, हर सब्जेक्ट की तैयारी करवाऊंगा, तुम लोग चिंता बिल्कुल नहीं करना, ठीक है। यार देख रहे हो मैं कितना पसीने में हूं, स्टिल I am working ना, बस यही जज्बा होना चाहिए, यही जज्बा अपने अंदर में लाना। बहुत सारे बच्चे कहते हैं सर एसी ले लो, यार अभी इतना मैं नहीं खर्च कर सकता, यही बैंक का लोन मेरे सिर पे पड़ा हुआ है, अभी मैं नहीं कर सकता, ठीक है। और वैसे भी हम सारे notes free of cost provide करा रहे हैं, चार सौ निन्यानवे, तीन सौ निन्यानवे, पाँच सौ निन्यानवे, सात सौ निन्यानवे, ये सब हम नहीं कर रहे हैं, ठीक है ना। मुझे करना है, मुझे सिर्फ और सिर्फ अपने बच्चों को बेस्ट नोट्स अवेलेबल कराना है, जो कि मेरे ख्याल से मैं कर रहा हूं, ठीक है। सो इतने पसीने में भी, यहाँ फैन है मेरे सिर के ऊपर, लेकिन फैन जैसे मैं ऑन करता हूँ, ये मेरा माइक जो है ना, ये पूरा आवाज होने लगता है, तो इसलिए फैन नहीं चला सकता। देख रहे हो, मतलब आधा आधा घंटा का जब वीडियो रिकॉर्ड्स होते हैं तो सोचो क्या हाल होता होगा। अभी तो सिर्फ दस मिनट हुआ है, ठीक है। So no need to worry, हम लोग बहुत शानदार करेंगे, लेकिन ये वीडियो शेयर करना सबको। एंड यस वंस अगेन कि भैया किसी भी हालत में लापरवाही नहीं करना, पढ़ाई को बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंस अब हमें देना होगा। जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब करके रखो। Vishal Kumar Jaiswal, देखो अगर पढ़ने का मन नहीं करता है तो ये एक वीडियो मैंने कल दिया है देर शाम को, तुमको बहुत पसंद आएगा। पढ़ने में मन नहीं लगता तो सिर्फ दो मिनट का ये वीडियो देख लेना, ठीक है, सिर्फ दो मिनट का। अभी के लिए बस इतना, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।